नमस्ते दोस्तों, आज 21 जून है और लगभग आठ बजने आई है। कल Nifty ने गैप डाउन दे के नीचे की तरफ मूवमेंट किया था और फिर डे एंड तक उसने अपने आप को रिकवर किया और फिर ये कल के जो क्लोज था उससे भी ऊपर की तरफ इकसठ पॉइंट ऊपर मूव हुई, तो मतलब पॉजिटिव एंड हुआ Nifty का। लेकिन कल भी डाउ जोन्स और जो यूएस के इंडेसेस हैं वो नेगेटिव में क्लोज हुई थी और आज भी ये नेगेटिव में क्लोज हुई है। तो इसका इफ़ेक्ट हमारे मार्केट पे भी दिखेगा, क्योंकि जब डाउ और यूएस मार्केट डाउन जा रहा है और हमारा अभी जो मार्केट है वो लगभग पीक पे है। किस पे है? पीक पे। तो हो सकता है आज ये गैप अप करके फिर डाउन की तरफ मूवमेंट करे, या वही जो कल जो रहा था, जो ट्यूसडे को मंगलवार को जो स्ट्रेटजी रही थी मार्केट की कि गैप डाउन होके फिर नीचे की तरफ मूव करके फिर बेस बना के फिर ऊपर की तरफ मूव करे, वही हो सकता है। क्योंकि या तो ये आज एक बड़ा मूवमेंट देगा या तो ये कल एक्सपायरी के दिन बड़ा मूवमेंट देगा, जो भी नीचे की तरफ ही देने की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी, क्योंकि यूएस डाउन जा रहा है और Nifty इस तरह से, Nifty Banknifty इस तरह से अपने रिकॉर्ड हाइक की तरफ नहीं जा सकते, क्योंकि वर्ल्ड मार्केट को भी ऊपर जाना होगा। अब देख लीजिए आज के जो मार्केट ओपन हुए हैं Nifty और ये तो सब बंद है। आज जो अभी ओपन हुआ है जो ग्रीन कलर में होगा वो देखिए, निक्की आज पॉजिटिव ओपन हुआ है। एस एन पी ऑस्ट्रेलिया का जो मार्केट है वो नेगेटिव है, शंघाई नेगेटिव में है, हल्का सा नेगेटिव है लेकिन, और चाइना भी हल्का नेगेटिव है, ताइवान ये सभी नेगेटिव में ही चल रहे हैं। केवल एक जापान का जो मार्केट है टोक्यो का निकी, वो पॉजिटिव में चल रहा है। और अगर फ्यूचर की बात करें तो ऑलरेडी Nifty का फ्यूचर जो है वो नेगेटिव में ट्रेड कर रहा है कल के मुकाबले। तो ले हाँ, यूएस के जो फ्यूचर्स हैं वो स्लाइटली पॉजिटिव हैं, पर इसका अर्थ यही हुआ है कि मार्केट या तो फ्लैट ओपन होगा और फ्लैट ओपन होने के बाद प्रॉफिट बुकिंग आने के कोशिश रहेगी, क्योंकि कल जो उन्होंने भी अपनी पोजीशन बनाई होगी वो आज क्लोज करेंगे। Thank you.